आज हमारे अधिकार सब छिन गए हैं। श्रमिकों के लिए इन्होंने कानून बदल दिए, बारह घंटे सोलह घंटे काम के कर दिए, तो आप हमारे गरीबों के, मजदूरों के जो अधिकार हनन छीने जा रहे हैं और जाति प्रथा को चुप रहकर बढ़ावा दे रही है, तो हमें उसका प्रतिरोध करना चाहिए, सड़कों पे आना चाहिए, चाहे वो हमारे ऊपर अत्याचार हो रहे हैं। अगर बुलेट पेपर से हम आ, सरकार हमारी मतदान कराएगी तो हम मतदान करेंगे और नहीं तो हम बहिष्कार करेंगे। जब तक हमें न्याय नहीं मिलेगा हम शांति से नहीं बैठेंगे। हमारी शिक्षा इस तरह से बर्बाद कर दी है इस सरकार ने कि हमारे बच्चे पढ़ नहीं पा रहे हैं। DELHI के स्कूलों को देखें तो वहाँ पे भी ढाई ढाई घंटे पढ़ाई हो रही है और पचास स्कूल से ज़्यादा मर्ज कर दिए गए हैं और कुछ बंद कर दिए गए हैं। गुजरात जैसे स्टेट में जहां मोदी जी की अपना निवास स्थान है, उनका स्टेट है, वहां पे करीब सात हज़ार स्कूल सरकारी बंद कर दिए गए हैं, क्योंकि उन स्कूलों में गरीब बच्चे पढ़ते हैं, अमीर बच्चों के लिए प्राइवेट स्कूल खोले जा रहे हैं। सबसे ज़्यादा हमारे समाज को जो ज़रूरत है वो स्कूलों की ज़रूरत है। आज हमें उठाने सबसे बड़ा मुद्दा उठाना जो है वो शिक्षा के लिए है और हमें अपनी आवाज़ शिक्षा के लिए ज़रूर उठानी चाहिए। आज हमें प्रतिरोध करना चाहिए कि जो हमारे श्रमिकों के लिए इन्होंने कानून बदल दिए, बारह घंटे सोलह घंटे काम के कर दिए, तो आप हमारे गरीबों के, मजदूरों के जो अधिकार हनन छीने जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, उनको हमें उठाने की आवाज़ है। आज ई वी एम के लिए सब कह रहे हैं कि ई वी एम नहीं होना चाहिए। क्या हमारे लोग जो यहाँ पे बैठे हैं, जो जनता यहाँ पे आई हुई है, क्या एक आवाज़ से ये कहेगी कि हमें जब तक इवन ई वी एम नहीं हटेगी हम आपके यहाँ पर मत अधिकार नहीं करेंगे, हम मतदान ही नहीं करेंगे? अगर मतदान ही नहीं करोगे आप नब्बे प्रतिशत, तो ये किस पे धौंस दिखाएंगे? हमें चाहिए कि ई वी एम के लिए सबसे बड़ा जो घोषणा करनी चाहिए, हमें अब ये करनी है कि अगर बुलेट पेपर से हम आ, सरकार हमारी मतदान कराएगी तो हम मतदान करेंगे और नहीं तो हम बहिष्कार करेंगे। दूसरी बात यह है कि जो हमारे न्याय के अधिकार छीने जा रहे हैं, चाहे वो हमारे ऊपर अत्याचार हो रहे हैं, हमारी सरकार एक तरफ तो रात में आके आठ बजे नोटबंदी कर देती है, जी एस टी लागू कर देती है, लॉकडाउन लागू कर देती है, लेकिन जाति प्रथा के नाम से चुप हो जाती है और जाति प्रथा को चुप रहकर बढ़ावा दे रही है। तो हमें उसका प्रतिरोध करना चाहिए, सड़कों पे आना चाहिए। जब तक हमें न्याय नहीं मिलेगा हम शांति से नहीं बैठेंगे। ये हमें आज संकल्प यहाँ से लेके जाना चाहिए। जब तक हम अपने अधिकार नहीं मांगेंगे तो हमें कोई सरकार अधिकार नहीं देगी। और मैं यही कहना चाहूँगी कि जो यहाँ पर लोग बैठे सुन रहे हैं, जो आ रहे हैं, वो इस चीज़ को मान के चलिए कि आज हमारे अधिकार सब छिन गए हैं, तो हमें आगे आकर लड़ना सबसे ज़रूरी है। हमें चुप नहीं बैठना, हमें गुटों में नहीं बटना, हमें दलों में नहीं बटना, हमें एक साथ छत्र के नीचे आके अपना सहयोग करना चाहिए। और यहाँ पे मुझे लगता है कि जितनी कुर्सियाँ खाली पड़ी हैं ये नहीं होनी चाहिए थी। अगर यही फंक्शन कहीं अपर कास्ट का होता, जनरल का होता, चाहे आप समझ सकते हो कि चाहे कुंभ लगता है या हिंदू हिंदुओं की महासभा होती है तो उसमें पैर रखने को जगह नहीं होती। आज हमारे समाज के लोग घरों में सोए हुए हैं, खास तौर से दिल्ली में। दिल्ली के लोग कल बाबा साहब को श्रद्धांजलि देते रहे, अलग अलग कॉलोनी में, मोहल्ले में चार चार लोग अपने अपने फंक्शन बना रहे थे, लेकिन यहाँ तक आने का कष्ट नहीं किया। ये हमारे समाज के लिए शर्म की बात है। तो हमें आगे से ऐसा नहीं करना चाहिए। आगे से हमें ध्यान रखना चाहिए कि जब कोई हम ऐसा फंक्शन करते हैं तो हमें एक साथ मिलकर, एक साथ आगे आकर उनका सहयोग करना चाहिए और जो बातें बताई जा रही हैं यहाँ पे उनको अमल करना चाहिए। इसी के साथ मैं आप सब लोगों का से विदाई लेती हूँ और अपने वचन समाप्त करती हूँ। Thank you, धन्यवाद।